आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आपके ट्रिपल सी 2022 फरवरी के एग्जामिनेशन के बारे में, क्योंकि एक नई अपडेट आ गई है और जो लोग वेटिंग कर रहे थे फरवरी एग्जामिनेशन के लिए उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, और कुछ इंस्टीट्यूशन के लिए या फिर कह सकते हैं कुछ रीजनल सेंटर के लिए थोड़ी सी बैड न्यूज़ होने वाली है। आज की वीडियो में मैं सारी बातें करूंगा। वीडियो की इंपॉर्टेंस को देखते हुए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ज़्यादा लोगों के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और उसका बेनिफिट उठा पाए। Hi friends, this is Ashwani Kumar Awasthi, you watching my YouTube channel Ashvani Avasthi. जैसे कि मैंने बताया कि आज मैं बात करूंगा आपके ट्रिपल सी फरवरी 2022 के एग्जामिनेशन को लेकर नई अपडेट के बारे में। तो जो लोग अपने एडमिट कार्ड की वेट कर रहे थे वो लोग एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, और डाउनलोड करने का जो प्रोसीजर है वो पूरा पूरा वैसे ही होगा, जिसके बारे में आपको क्लियरिफाई कर देता हूं कि आपको एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है। तो आपको Nielit की वेबसाइट जो कि आपको दिखाई पड़ रहा है student dot nielit dot G O V dot in, इस पर जाना है। इसको जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड एडमिट कार्ड का। क्लिक कर लेना है आपको डाउनलोड एडमिट कार्ड पर, और एडमिट कार्ड पर क्लिक करने के बाद यहाँ से विंडो को क्लोज कर देना है, और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट का। इस पर क्लिक करते ही आपका एक अंडरटेकिंग आता है, क्योंकि जब से कोविड स्टार्ट हुआ तब से ये अंडरटेकिंग आपके सामने आने लगा है, जिसमें कुछ गाइडलाइंस आपके सामने लिखी हुई हैं। इनको अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अगर आप पढ़ना नहीं चाहते तो आप ना पढ़िए। डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप क्लिक करेंगे एग्री पे। मगर ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर आपका एडमिट कार्ड आया है तो कोविड के रूल्स को लेते हुए आपको सैनिटाइजर और मास्क का प्रयोग जरूर करना है। इसके साथ अगर आप ग्लव्स पहन के आते हैं तो और बेटर रहता है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है एग्जामिनेशन ईयर का, तो आप जानते हैं कि 2022 को सिलेक्ट करना है। और जिन भी विद्यार्थियों को देखिए एग्जामिनेशन नेम जो है वो यहाँ पर आपको क्लिक करके जनवरी या फरवरी का लेना है। अगर आपका एग्जामिनेशन जनवरी में पोस्टपोन हुआ था तो आप जनवरी के अकॉर्डिंग सिलेक्शन करके लेते हैं, और अगर आपका फरवरी में हुआ है, आपने फरवरी के लिए फॉर्म ही भरा, तो आपको फरवरी यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जो भी मंथ आपने चूज किया है वो चूज करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालना है, जो कि जियो ट्रिपल सी करके होगा अगर आप गोरखपुर रीजन के हैं, ठीक है, एयू करके हो सकता है। जहां के भी जिस भी एरिया के क्षेत्र के आप लोग हैं वहां पर उसका जो स्टार्टिंग कोड होता है वो चेंज होता है। जैसे गोरखपुर के लिए जियो यूज किया जाता है, ठीक है। इसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ नीचे फिल करनी है, उसके बाद आपको कैप्चा कोड पढ़ना है, और उसके बाद जैसे आप व्यू पे क्लिक करेंगे आपका एडमिट कार्ड आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा। ये तो बात थी उन लोगों के लिए जिनके एडमिट कार्ड आ गए हैं, वो लोग यहाँ पर ले सकते हैं। कुछ रीजनल सेंटर ने शायद मना किया है, कंफर्मेशन अभी मुझे न्यूज़ नहीं मिल पाई है कि शायद दिल्ली में एग्जामिनेशन होना पॉसिबिलिटीज नहीं है। इसीलिए मैं आपको बताता हूं कि आप लोग दिल्ली वाले कैंडिडेट अगर इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो वो लोग कृपया वीडियो को वॉच करने के बाद अपना एडमिट कार्ड जरूर चेक कर लें कि उनका एडमिट कार्ड आया है या नहीं आया है। अगर आ गया है तो एग्जामिनेशन कंफर्म्ड है कि आपका Exam होगा, और अगर नहीं आया है तो आपका एग्जामिनेशन आगे के लिए पोस्टपोन किया जाएगा। क्योंकि लेटेस्ट न्यूज़ अभी कोई भी नहीं मिल पाई है Nielit के द्वारा। मैंने बात भी की थी मगर वहां से कोई कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई है। वहां पर सर ना होने की वजह से पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हमें प्राप्त नहीं हो पाई, जिसके कारण मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दे पा रहा हूँ। इसके अलावा कुछ रीजनल सेंटर के लिए उन्होंने बोला है कि कुछ रीजनल सेंटर जो है वहाँ पर एग्जामिनेशन शायद इस बार कंडक्ट नहीं होने वाले हैं। नाम वो नहीं बता पाए हैं कौन कौन से रीजनल सेंटर है। शायद उमेश सर होते तो शायद पूरा कंप्लीट हमें इन्फॉर्मेशन दे पाते, बट वो नहीं थे, इसलिए पूरी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं मिल पाई है। फिर भी अगर आपने फॉर्म भरा है जनवरी के लिए या फरवरी के लिए तो आप अपना admit card यहाँ से चेक कर सकते हैं और चेक करने के बाद अगर आपका admit card डाउनलोड होता है दैट्स मीन आपका एग्जामिनेशन कंफर्म्ड है कि आप फरवरी में Exam देंगे, और अगर नहीं होता है तो आगे ना कोई ना कोई अपडेट आती रहेगी और वो मैं आपको देता रहूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करेगा, इसके साथ शेयर बटन के माध्यम से व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करना ना भूलें, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए वेट करते रहते हैं। इसके साथ एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी डाउट रहता है या आपका admit card डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से मुझसे बात कर सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं। और अगर इन्फॉर्मेशन भेजना चाहते हैं तो मुझे आप, मेरी ईमेल आईडी जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस पर मुझे आप मेल के माध्यम से भी सूचित कर सकते हैं। एट लास्ट में कहना चाहूँगा, thanks for watching video, thank you.